किसी एक महीने में आप कुछ मीटिंग्स अटेंड करते हैं और बोलते वक्त जुबान लड़खड़ाने लगती है। फैक्ट्स उस अप्रोच में आप सामने नहीं रख पाते जिसकी वजह से आप जाने गए हैं। आप लोगों के सम्मुख जैसे प्रेजेंट होते हैं उसमें कमी महसूस हो रही है। सबकॉन्शियस बेसिस के ऊपर कुछ फियर चल रहे हैं। घर परिवार के साथ में जो नकारात्मक चर्चाएं हुई वो चल रही है। भय चल रहे हैं कि यहां अच्छे से परफॉर्म नहीं किया तो क्या होगा। भीतर से अंतर्चेतनाएं जब व्यक्ति को इस तरह से प्रभावित करती है तो उसकी परफॉर्मेंस के ऊपर दैनिक चर्या के अंदर भी कहीं न कहीं नकारात्मक प्रभाव आने लगते हैं। और एक महीना ऐसा निकलता है जहां पर आप जो भी मीटिंग अटेंड करें, जहां पर भी आप अपनी बात को रखने के मौके के साथ में चल रहे हों, लोग वहां तालियों के गड़गड़ाहट के साथ में आपका स्वागत करते चले जाएं और वहीं आपकी बात को एक विशेष बल मिलता चला जाए। आप जो कह रहे हैं उसके साथ में फैक्ट भी हैं, आप जो कह रहे हैं उसके साथ में जोश खरोश भी है, जो लोग वहां पर मौजूद हैं वो आपके आभा मंडल को बहुत अच्छे से महसूस कर पा रहे हैं। आपकी प्रेजेंस एक एनर्जेटिक अप्रोच को क्रिएट कर रही है। क्या है ये स्थिति? ये भी है मन के भीतर के भाव जो अंतर चेतनाओं के साथ में मिश्रित होकर लोगों को प्रभावित करने वाले होते हैं। सूर्यदेव आत्मा के कारकाधिपति ग्रह हैं। सूर्यदेव के साथ में जीवन का आत्मविश्वास चलता है। सूर्यदेव अनुशासन की गतिविधियों को जीवन के भीतर निर्मित करने वाले होते हैं। अस्थि जनित विकार जो निकल कर आते हैं या अस्थि से संबंधित जो स्ट्रांग होल्ड अप्रोच निकल कर आती है, इन दोनों ही स्थितियों के अंदर सूर्य का प्रभाव बहुत गहराई से निकल कर आता है। चिकित्सा क्षेत्र के अंदर जो व्यक्ति शोध की स्थितियों को बहुत अच्छे से लेकर चलता है, वहां पर भी सूर्य का प्रभाव बहुत अच्छे से है। और वहीं जो हम भीतर तक कई बार अंतर्विद्रोह को समाप्त करने की स्थितियों की ओर होते हैं, वहां पर भी सूर्यदेव का प्रभाव बहुत गहराई से अपनी जड़ें जमाए हुए होता है। सूर्यदेव 16 नवंबर 2021 को अपने नीचस्थ राशि स्थान से संक्रांति क्रम को पूर्ण करके वृश्चिक राशि स्थान की ओर बढ़ने वाले होंगे, जहां पर 4 दिसंबर 2021 से मंगल भी स्वराशि स्थान में ही चलायमान रहेंगे। 15 दिसंबर 2021 वो तारीख रहेगी जब तक सूर्यदेव वृश्चिक राशि में ही चलायमान। 20 नवंबर 2021 से सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी कुछ दिनों के लिए बन चुका होगा। कुछ काम अटके हुए हैं, भटकाव के साथ हैं, और कुछ काम पूर्णता की ओर जा चुके हैं, किंतु फिर भी मन के भीतर डर है। कुछ कार्यों के अंदर हम बहुत आगे बढ़ चुके, किंतु अभी भी वो हौसला नहीं आ पाया है कि हम सही कर रहे हैं या नहीं। वहां पर सूर्यदेव का ये परिवर्तन अति विशेष हो जाता है। और साथ ही साथ में आप ये भी देखिएगा कि जब व्यक्ति अपने मन की प्रेरणा से, मस्तिष्क की स्थिरता से किसी भी कामकाज की शुरुआत करता है तो वहां शीर्षस्थ स्थितियों को प्राप्त करने वाला होता है। नौकरी हो, व्यापार हो, घर परिवार की स्थितियां हो, स्वास्थ्य का दृष्टिकोण हो, दूर दृष्टि के साथ किए गए निवेश हो, निवेश के साथ में अपनाई गई दूसरी सारी ही प्रवृत्तियां हो, उन सब के साथ में सूर्य देव का प्रभाव बहुत गहराई से निकल कर आता है। क्योंकि जहां आत्मविश्वास का विश्वास व्यक्ति के भीतर बहुत गहराई से स्थापित है, वहां वो व्यक्ति हारता नहीं है।
कई बार शुरुआत से शुरुआत करनी होती है, किंतु वो शुरुआत इतनी शानदार होती है कि व्यक्ति पुनः अपने नाम को स्थापित करने वाला होता है, और कई बार शुरुआत डराती है। ये दोनों ही स्थितियां मन के भीतर चलती है और जब सूर्य देव का एक तरह से आराधक आधार मन के भीतर हो तो फिर घबराहटें दूर होती चली जाती है। यहां हम मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जातकों के लिए इस चर्चा को सम्मुख रखने वाले होंगे कि वृश्चिक राशि में चलते हुए सूर्यदेव कौन-कौन से परिवर्तनों को साथ में रख रहे हैं, कहां जातक को सावधानी रखने की आवश्यकता है और कहां व्यक्ति को व्यक्तित्व बनने के अंदर और ज्यादा ताकत लगाने की आवश्यकता है, कहां आपको बड़ी जिम्मेदारियां मिल सकती है और कहां आपको बड़ी जिम्मेदारियों से थोड़ा सा संभल कर चलने का आधार रचना होगा। ये सब कुछ यहां प्रमुख चर्चा जनित विषय रहेगा। हम शुरुआत करते हैं मंगल प्रधान मेष राशि के साथ में, और आप ये भी देखिए कि सूर्यदेव मंगल प्रधान राशि में प्रवेश कर रहे हैं, यानी वृश्चिक राशि स्थान में प्रवेश करने वाले होंगे। अष्टम भाव में है और अष्टमेश के नहीं होने की वजह से, यानी कि सिंह राशि स्थान में नहीं होने की वजह से ये अष्टम भाव के दोष से युक्त भी हैं। इसी वजह से हिडन प्रॉब्लम्स बार बार सता सकती है। जो अवरोध आप बहुत पहले अपने जीवन से दूर कर चुके थे, आज वो पुनः सामने आकर खड़े होते हैं तो मन के भीतर घबराहट आती है, किंतु वहां आप स्वयं को स्थिर रखने का प्रयास करें। जो भी ऐसी टेंशन्स आ रही है एप्लीकेबल अप्रोच के अंदर जीवन को कहीं ना कहीं परेशान करने के रास्ते दिखा रही है, हम वहां स्वयं को स्थिर रखने के साथ में बारंबार ये बात कहने वाले हों कि नहीं, यहाँ हम घबराएंगे नहीं, इन परेशानियों का सामना करेंगे और इससे बाहर निकलेंगे। और आप इस महीने में ऐसी ही फोकस्ड अप्रोच के साथ में चलते हैं तो खुद को एक पॉजिटिव इंडिकेशन यहाँ 4 दिसंबर के बाद में देने वाले रहेंगे। नौकरी पेशा जीवन के अंदर यहाँ स्थिरता की आवश्यकता है। बड़े परिवर्तनों से आप बचिएगा। फैसिनेशन के साथ में कोई भी ऑफर निकल कर आ रहा है और आपको लगता है कि एक बार स्वीकार कर लेना चाहिए, इतने लंबे समय से यहाँ रुके हुए हैं, क्या मिला, किंतु अष्टम भावस्थ सूर्यदेव के साथ में वहां आप यदि अपने लिए एक पॉजिटिव बेस को क्रिएट करके चलते हैं तो ज्यादा बेहतरी रहेगी। रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर ये समय आपको काफी हद तक सकारात्मकता देता चला जा रहा है। निवेदन करूंगा कि शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव रहा है। अष्टम भाव में बुध भी प्रवेश कर जाएंगे कुछ समय के बाद में। अपनी गणनाओं के साथ स्थिरता रखने का प्रयास करें। ल्यूक्रेटिव ऑफर किसी व्यक्ति के द्वारा दिया जा रहा है, उसके द्वारा भौतिकता की सारी ही जो स्थितियां होती है वो परोसी जा रही है, उससे दूर रहने की आवश्यकता है। मन क्या कह रहा है, आपकी गणनाएं क्या कह रही है, उसके साथ में चलने का प्रयास करें। निवेदन के 4 दिसंबर से 15 दिसंबर 2021 के मध्य आप किसी भी यात्रा की ओर बढ़ते हैं तो वहां पर भी अपने लिए पूरे तरीके से सावधानी बरतने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से हो और चाहे वाहन चलाने के दृष्टिकोण से वो स्थिति रहे, लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतें। सूर्य उपासना के साथ में इस पूरे ही समय को आपको व्यतीत करते चले जाना चाहिए।
शुक्र प्रधान वृषभ राशि के जातकों के लिए सप्तम भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां गृहस्थ जीवन के साथ में तनातनी लेकर आ सकती है। इस बात पर आप गौर कीजिएगा। जो स्थितियां मधुर आधार के साथ में चल रही थी, जहां जुड़ाव बहुत अच्छे से स्थापित था, कोई भी छोटी बात कलह लेकर आती है और आपको लगता है कि बारंबार मैं ही क्यों झुकूं, आप इतनी बार झुके नहीं हैं, लेकिन मन ये कहता है कि हम बारंबार झुक रहे हैं। एक बार आकलन किया जाए कि यहां झुका जा सकता है, स्थितियों को संभाला जा सकता है, तो हम प्रोफेशनल लाइफ में भी बेटर करने वाले होंगे। घर परिवार की जो जिम्मेदारी गृहस्थ लेकर चल रहा है या फिर लेकर चल रही है, वहां पर भी एक स्थिरता संज्ञक आधार रहेंगे। आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित करके आप अपने जीवन को बढ़ाना चाह रहे थे और यहां लगता है कि पैसिव इनकम सोर्स अब अटमोस्टली इंपॉर्टेंट हो चुका है, तो फिर यहां विचारों को विचारों तक सीमित नहीं रखे, उनको कार्य के साथ में जोड़ने की आवश्यकता और संभावना बहुत गहराई से रहेगी। वृषभ राशि के जातकों को चाहिए कि जब सूर्य और मंगल का युति संगत आधार 4 दिसंबर से 15 दिसंबर 2021 के मध्य बनने वाला हो, तो स्वयं को व्यवस्थित तौर के ऊपर आप कामकाजी जीवन के अंदर नएपन के साथ में जरूर लेकर चलिएगा। यहां अनुशासन आपके साथ बहुत गहराई से स्थापित है। व्यक्ति कई बार अपने हुनर की वजह से विजय प्राप्त करता है, तो कई बार व्यक्ति हुनर नहीं होने के बावजूद अपने कामकाज में अनुशासन की वजह से विजय प्राप्त करता है। अनुशासन पर शासन बहुत गहराई से स्थापित होने की वजह से आपके नाम को यहां पर अलग तरीके का प्रखर आधार मिलने वाला होगा। व्यापारिक साझेदारियों के अंदर अगले व्यक्ति के ऊपर कोई भी पॉसिबिलिटी को थोपने से आपको बचना चाहिए। आप समझाइश के आधार को यहां पर यदि लेकर चलते हैं तो ज्यादा बेहतरी स्वयं के लिए स्थापित करते चले जाएंगे। वहीं बुध प्रधान मिथुन राशि के जातकों के लिए षष्ठ भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां नेत्र जनित विकारों से और अस्थि से संबंधित विकारों से परेशान कर सकती है। आईसाइट की प्रॉब्लम पहले से रही है, तो यहां कोई भी परेशानी बढ़ती है उसको आप हल्के में लेने से बचिएगा। अस्थि जनित विकारों से जितना आप सावधान रहकर चलेंगे उतनी बेहतरी आपके जीवन के भीतर रहने वाली होगी। यहाँ खर्चे अनियंत्रित तौर के ऊपर निकल कर आ सकते हैं, किंतु मन को विचलित करना यहाँ कतई जरूरी नहीं है। अपने कामकाजी जीवन की संभावनाओं को बढ़ाने का प्रयास करें। कामकाजी जीवन में अधिक से अधिक समय दें, जिससे कि ऐसी पोजीशंस को आप कहीं ना कहीं कोप अप करने की ओर आसानी से रह पाएं। शत्रु यहां हावी रहने वाले नहीं होंगे, ये एक बहुत बड़ी विजय का आधार है। आप अपने कामकाज पर फोकस कर सकते हैं। सबकॉन्शियस अप्रोच से निकाल कर चलिएगा कि शत्रु हावी रह सकते हैं, क्योंकि षष्ठ भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां, उसके बाद जुड़ते हुए बुध और उसके बाद जुड़ते हुए मंगल की स्थितियां कहीं पर भी आपको एनिमीज के साथ में परेशान करने वाली नजर नहीं आती। किंतु आंतरिक शत्रुओं के ऊपर जो विजय प्राप्त करने का आधार आप इतने लंबे समय से रचना चाह रहे थे, वहां पर पॉजिटिव अप्रोच आपके लिए बनी हुई है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर मानसिक तनाव आएंगे और जाएंगे। किसी भी ऐसे मानसिक तनाव के साथ में बहुत ज्यादा जुड़ने से आपको बचना चाहिए। ये एक निवेदन हम यहाँ आपसे कर रहे हैं। तो वहीं आप ये भी देखिएगा कि मिथुन राशि के जातकों के लिए शेयर मार्केट संबंधी निवेश में संभलना बहुत ज्यादा जरूरी रहेगा। जो ये 20 नवंबर के पहले का समय है, जब तक बुध तुला राशि स्थान में है, ऐसे निर्णय फिर भी लिए जा सकते हैं, उसके बाद रोक कर चलने में ही भलाई है। वहीं इस यात्रा को हम चंद्रमा प्रदान कर्क राशि की ओर लेकर जाएं तो सूर्यदेव का पंचम भाव के साथ में जो ये प्रवेश का आधार और संक्रांति क्रम रहेगा, प्रथमतया बड़ी संतान की ओर से थोड़ी सी चिंताएं लेकर आ सकता है। उनके जीवन को लेकर कोई भी सेटलमेंट के अंदर दुविधा आ रही थी, आप वहां अपनी प्रेजेंस को वर्चुअली एस्टेब्लिश कर सकते हैं तो करके रहें। उनकी हिम्मत और हौसला आप बन सकते हैं तो वो बनकर रहें। आप कई बार ये सोचते हैं कि बच्चे बड़े हो चुके हैं, अपने जीवन को बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, जहां चिंता होगी हमको बताएंगे, उनको उनके स्पेस की रिक्वायरमेंट है, किंतु बच्चे हमेशा बच्चे रहते हैं माता पिता के लिए। और साथ ही साथ में जब भी उनको मानसिक दृढ़ता की आवश्यकता होती है, माता पिता अपने उद्देश्य परक आधार के साथ में चलें, अपनी नितांत जिम्मेदारियों को समझें, मन के भीतर के संशय को हटाकर कि उनकी शादी हो चुकी है, अब उनके भी बच्चे हो चुके हैं, इन सारी स्थितियों को दूर रख के आप अपने मूल उद्देश्य की पावनता के साथ में जरूर चलें। और साथ में ही ये याद रखें कि शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के अंदर निवेश की किसी भी स्थिति को आप लंबी दूरी के लिए अपनाना चाहते हैं, आपको कहीं पर बोनस की अप्रोच मिली, इंसेंटिव मिले, व्यापारिक जीवन के अंदर त्योहारी समय में फायदे मिले, आपको लगता है कि हम इस रुपए पैसे को रोटेशन की ओर नहीं लेकर आना चाहते, लंबे समय के निवेश की तासीर और तस्वीर सामने दिख रही है, तो यहां कर्क राशि के महानुभाव अपने लिए स्पष्ट करके चलिएगा कि ऐसे निर्णय आपको लंबी दूरी के लिए फायदे के साथ में लेकर चल रहे हैं। जॉब की कोई भी अप्रोच आपकी जानकारी, आपके ज्ञान और आपके अनुभव की वजह से निकल कर आती है, तो वहां पर भी आप स्वयं को पूर्णतया जोड़कर चलने का प्रयास कीजिएगा। संभावनाएं बारंबार जीवन के भीतर जब आए और हम बारंबार उनको नकारने का काम करें तो एक दिन संभावनाएं संभव नहीं रहती जीवन के अंदर, वो कम होती चली जाती है। इसी वजह से जो आज अवसर सामने है उसको ईश्वर प्रदत्त भाग्य प्रदायक आधार मानकर साथ में जोड़ना ज्यादा आवश्यक रहेगा। और वहीं कर्क राशि के जातकों से इस बात का हम पूर्णतया निवेदन करके चलना चाहेंगे कि आप जो स्वयं को अभी तक प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर उस लेवल पर एस्टेब्लिश नहीं कर पाए हैं जिस ओर आप लेकर चलना चाह रहे थे, वहां पर भी इस समय बेहतरी को दर्शाता चला जा रहा है। दोस्तों का और साथ ही साथ में भाइयों का सहयोग आपके लिए मजबूती प्रदायक आधार बना हुआ है।
निरुद्देश्य रहने से बचिएगा। प्रत्येक दिवस कोई ना कोई उद्देश्य स्वयं को देने की आवश्यकता है। निवेश के साथ में हो, कामकाज के साथ में हो, पारिवारिक जिम्मेदारियों के साथ में हो, पंचम भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां आपके हृदय के अंदर उस उद्घाटित करने वाले प्रवाह को दे रही है जिसके साथ में जीवन एक नई रोशनी को प्राप्त कर सकता है। व्यक्ति जब चाहे उस समय सवेरा नहीं देख सकता जो सूर्य के साथ में चलता है। व्यक्ति जब चाहे अपने आंगन के भीतर रोशनी देख सकता है, अपने मन के भीतर एक उज्जवल धारा का प्रवाह देख सकता है जब वो चाहे। यह है मन की प्रेरणाएं, यह है मन का स्पंदन, यह है मन का वो जोर जो भीतर से निकल कर आता है। यहां आत्मा के कार्य का अधिपति सूर्यदेव की स्थितियां वो ही सहयोग आपको देती चली जा रही है। हम इस यात्रा और इस चर्चा को बढ़ाते हैं सिंह राशि के साथ में। हृदय जनित रोगों से सावधान रहने की आवश्यकताएं रहेंगी। चतुर्थ भावस्थ सूर्यदेव के साथ में प्रथमतया इस बात को आप अपने मन और मस्तिष्क के भीतर काबिज करके चलने का प्रयास करें। यहाँ सोलर संबंधी कामकाज के साथ में, इलेक्ट्रॉनिक आइटम संबंधी कामकाज के साथ में आप स्वयं के जीवन को जोड़ना चाहते हैं, वहां से आप फाइनेंशियल गेन के अप्रोच को लेकर आना चाहते हैं। ये समय विशेष आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस देता चला जा रहा है। इसी समय के साथ में हम ये निवेदन आपसे करना चाहेंगे कि आप यदि यहाँ पर आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित कर चुके हैं, मन के भीतर दुराव आ रहे हैं, संशय आ रहे हैं, भय हैं कि गलत निवेश कर दिया, किंतु प्रयास करें कि आज जो निर्णय लिया है उसके साथ में हम काबिज होकर ही आगे बढ़ने वाले होंगे। इसमें कोई भी नेगेटिविटी को अपने साथ में जोड़ने वाले नहीं रहेंगे। सिंह राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहाँ सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में अपने व्यापारिक जीवन के अंदर अपनी प्रेजेंस को जितना एस्टेब्लिश करके चलेंगे उतनी बेहतरी है। लोगों के भरोसे कामकाज को छोड़ने का अर्थ यह है कि आपने अपने कामकाज को ही किसी के भरोसे छोड़ दिया, और किसी के भरोसे छोड़ा वो भरोसा किस हद तक कारगर होगा ये वो व्यक्ति ही जानता है, आप नहीं जानते। इसी वजह से अपनी प्रेजेंस को वहां पर एस्टेब्लिश करके रखने वाले जरूर हों। साथ ही साथ में आध्यात्मिक चिंतन का प्रवाह आपके साथ में बना हुआ है। जहां पर भी एंग्जाइटी निकल कर आती है, जहां पर भी मन के भीतर परेशानियां निकल कर आती है, आपने यहां सूर्य उपासना को आधार बनाया, एकांत के साथ मनन और चिंतन को लेकर चले, वहीं पर अपनी सोच को आपने शिखरत्व दिया और साथ ही साथ में चिंताओं को दूर करने का आधार आप रचते चले गए। कन्या राशि के जातकों के लिए प्रथम बात आप ये देखिएगा कि पराक्रम भावस्थ सूर्यदेव हैं, और जब भी थर्ड हाउस के साथ में सन की पोजीशन जुड़ी होगी, आगे जाकर मर्क्यूरी भी जुड़ जाएंगे और मार्स की अप्रोच भी जुड़ी होगी, तो ये जो संक्रांति क्रम है, नौकरी पेशा जीवन के अंदर लंबे समय से सक्रियता आप खोज रहे थे, पराक्रम भावस्थ सूर्यदेव के साथ में वो सक्रियता आपके जीवन के भीतर उत्थान और उत्कर्ष दोनों को लेकर आ सकती है। जहां व्यक्ति पुनः अपने लिए नौकरी पेशा जीवन में एक्टिव अप्रोच को खोजता है तो वहां कॉम्प्रोमाइज से हिचकिचाहट रखने की जरूरत नहीं है। जो अवसर है, जो लंबे समय बाद जीवन में खटखटाहट को लेकर आया है, उसके साथ में जुड़कर चलना सबसे आवश्यक। यहाँ आपसे ये निवेदन हम करना चाहेंगे कि यात्रा संबंधी कामकाज को जितना अच्छे से आप आगे बढ़ाते हैं उतना ही अपने उद्देश्यों को और पावन करते चले जाएंगे। यहाँ भाग्य का सहयोग, आध्यात्मिक चिंतन, हायर एजुकेशन के अंदर जो आपने सीखा उसके रिफ्लेक्शंस की रिक्वायरमेंट आज आपको, और आप जब वहां पर खुद को बहुत अच्छे से स्थापित करते चले जा रहे हैं तो फिर घबराना किस बात का, चिंतित होना किस अर्थ का, स्वयं को निरंतर तौर के ऊपर गतिमान करने का प्रयास आप जरूर करते चले जाइएगा। और वहीं कन्या राशि के जातकों से निवेदन कि भाइयों और दोस्तों के साथ संबंधों को बिगाड़ने से बचें। कई बार व्यक्ति भागदौड़ के अंदर होता है और अपनी उस अप्रोच के अंदर कुछ ऐसे कमिटमेंट्स कर जाता है, कुछ ऐसी बातें कह जाता है जिसकी आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं होती, उससे आप बचें। आज आपके भीतर ऊर्जा है तो वो ऊर्जा सकारात्मक तौर पर लोगों के सम्मुख पहुंचने वाली हो, उसके भीतर कोई भी नकारात्मकता घर नहीं करे, इस बात का आप ख्याल रखें। और वहीं आदित्य हृदय स्तोत्रम का पाठ करना निरंतर तौर पर आपके लिए आवश्यक रहेगा। वहीं तुला राशि के जातकों के लिए सूर्यदेव की स्थितियां जो यहाँ तुला राशि स्थान से निकलकर वृश्चिक राशि की ओर जा रही है, आप ये देखिएगा कि द्वितीय भावस्थ सूर्यदेव का आधार प्रथमतया पारिवारिक जीवन के अंदर छोटी-छोटी बाधाओं को सामने रख सकता है, उससे बचने का प्रयास कीजिएगा। वाणी पर नियंत्रण रखकर चलें। नौकरी पेशा जीवन के अंदर सिर्फ और सिर्फ फाइनेंसेस को यहाँ बेस देने से बचें। उस कंपनी में स्थायित्व कितना है, जहां हमने इंटरव्यू दिया है वहां से हमको किस तरह की फीलिंग आई है, हमको किस तरह के कार्य दिए जा सकते हैं, हमको किस वजह से यहां पर जोड़ा जा रहा है, ये सारे ही मूल उद्देश्य भीतर तक स्पष्टीकरण लिए रहें तो ज्यादा बेहतर रहेगा। और वहीं तुला राशि के जातकों के लिए जो ढैया का अंतराल चल रहा है, साथ ही साथ में द्वितीय भाव के अंदर पहले सूर्यदेव, उसके बाद बुध और उसके बाद में मंगल का जो प्रविष्ट काल रहेगा, 15 दिसंबर 2021 तक जो भी निर्णय फाइनेंस को रिलेट करता हुआ लेना है उसके अंदर इंस्टेंट बेस को क्रिएट करने से बचिएगा। थोड़ा रुकना, किसी भी निर्णय के साथ में ट्रेवल करना और उसके बाद में निर्णय की ओर जाना, ये ज्यादा आवश्यक। और वहीं आपकी वक्ता शैली यहाँ प्रखर ओज को लिए हुए है। आप जहां पर भी किसी भी भाषण की ओर जाते हैं, राजनीतिक क्षेत्र के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति हैं, आप लेक्चररशिप संबंधी कामकाज के साथ में हैं, सोशल मीडिया के साथ में आपकी वर्चुअल प्रेजेंस का एक विराट आधार स्थापित है, तो वहां पर भी आप जो कह रहे हैं, आप जो एक तरह से अपनी भाव भंगिमाओं के साथ में अपनी स्थितियों को रख रहे हैं, वहां सूर्यदेव का ये परिवर्तन आपको पॉजिटिविटी देता चला जा रहा है। कहीं पर भी चिंतित और विचलित होने वाली आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं है। चर्चा की इस यात्रा को आगे बढ़ाते हैं वृश्चिक राशि की ओर। सूर्यदेव वृश्चिक राशि में ही प्रवेश कर रहे हैं।
राशि भाव के साथ में चलते हुए, यानी वृश्चिक राशि के साथ में चलते हुए, जब मंगल भी 4 दिसंबर 2021 के बाद से यहाँ वृश्चिक राशि स्थान में ही प्रवेश कर जाएंगे तो आपके जो कामकाज की क्षमताएं हैं वो वृद्धि के साथ में है। कोई कार्य आपको थमाया गया एक मीटिंग के अंदर, या आपकी पूरी ही टीम को एक तरह से उस कार्य के साथ में सौंपा गया कि आपको यहाँ इसकी पूर्ति करके दिखानी है, लोग रिएक्टिव हो गए, आपकी पूरी ही टीम वहां कह रही है कि नहीं संभव नहीं है, किंतु आप कहते हैं कि प्रयास तो करके देखते हैं, उसके बाद में संभव और असंभव के गणित के साथ में चलने वाले होंगे। ये आपके भीतर का आधार है जो तेजवान स्थितियों को निर्मित करता चला जाएगा। किसी भी इंटरव्यू की ओर आप जा रहे हैं, ओवर एग्रेसिव होने से बचिएगा। ओवर पैशनेट अप्रोच भी कई बार गफलतों को निकाल कर आती है, उससे संभलने की आवश्यकता। मंगल प्रधान राशि के जातकों को यहाँ नेत्रजनित विकारों से सावधान रहना चाहिए। गृहस्थ जीवन के साथ में आप समय की स्थितियों का ख्याल रखिएगा, बाकी सारी ही डिमांड बौनी है समय के डिमांड के आगे। गृहस्थ में जब इस मूल मंत्र को व्यक्ति याद रख दे तो दुविधाओं को वैसे ही कम करता चला जाता है। आपके पास में समय ही नहीं है, व्यक्ति कह रहा है कि आपके लिए तो भागदौड़ कर रहा हूं या फिर कर रही हूं, समय की कमी कहां से निकल कर आई? आज ये भागदौड़ के सिरे हैं, कल किस आधार के ऊपर ही भागदौड़ निकल कर आएगी वो अलग बात होगी, किंतु आज तो भागने दीजिए। आप इस जस्टिफिकेशन के साथ चलने से बचें। जो यहां प्रवृत्तियां आपकी है, जो आपको समय को एक तरह से अलग-अलग सेग्रीगेशंस के साथ में लेकर चलना है, उसको यहां बेस बनाकर आप चलिएगा। और वही निवेदन करना चाहेंगे कि नौकरी पेशा जीवन से व्यापार की ओर आप शिफ्ट होना चाहते हैं तो अभी भी शनिदेव की स्थितियां पराक्रम भाव में चल रही है, सूर्यदेव यहां राशि भाव के साथ में चलायमान होंगे। आप अपनी भीतर की अनुभूतियों को जागृत करके ऐसे किसी भी निर्णय के साथ में जीवन को स्थापित करना चाहते हैं तो फिर रुकना और थकना सिर्फ गफलत भरा है। इस यात्रा को हम लेकर चलते हैं बृहस्पति प्रधान धनु राशि की ओर। द्वादश भावस्थ जब भी सूर्यदेव रहते हैं, व्यक्ति को अनिद्रा की ओर लेकर जाते हैं। ट्वेल्थ हाउस में सन की जब भी प्रेजेंस रहती है, आप देखिएगा कि व्यक्ति की नींद कम होने लगती है, चिंताओं की वजह से नहीं। कई बार ऐसे उद्देश्य सामने निकल कर आ जाते हैं जिनके लिए व्यक्ति को जागना पड़ता है, उसकी रातों की नींद उड़ जाती है, इस कार्य को पूरा करके देना है, ये टास्क बन चुकी है, ये प्रतिस्पर्धा स्वयं से है, किसी और से नहीं है। और जब भी प्रतिस्पर्धा के सारे ही आयाम स्वयं से जुड़ने वाले हो जाते हैं, व्यक्ति रेस से बाहर हो जाता है। और जहां व्यक्ति रेस से बाहर है वहां अभ्यास की शुरुआत होती है। आप देखिए कि खुद के साथ में ही व्यक्ति दौड़ रहा है, कोई और फर्स्ट और सेकंड की अप्रोच नहीं है। क्या है वो स्थिति? वो स्थिति एक ही आयाम को दर्शाने वाली होती है कि वो व्यक्ति अभ्यास के साथ में है और अभ्यास के साथ में जो भी स्पीड यहां पर कैरी कर रहा है वो स्वयं की है।
आप यहाँ रेस से बाहर होकर स्वयं के लिए एक अभ्यास की प्रवृत्तियों को जो निर्मित कर रहे हैं वो उद्देश्य परक आधार को बनाने वाली होगी। ये हम जानते हैं कि साढ़े साती का अंतिम प्रवास काल चल रहा है, किंतु इसके साथ में ही आपके लिए सूर्यदेव की ये स्थितियां जो मंगल प्रधान राशि के साथ में चलने वाली होगी, विदेश संबंधी कार्यों के अंदर नव सूर्योदय आपके लिए दे रही है। अस्थि जनित विकारों से सावधान रहते हुए शत्रुओं के ऊपर बहुत ज्यादा कॉन्शियस अप्रोच को अप्लाई करके चलना कतई सही नहीं है। इस बात को आप अपने मन और मस्तिष्क के भीतर स्थापित करके चलने का प्रयास जरूर करने वाले हों। किसी भी तरीके के निवेश के अंदर सावधानी बरतना ज्यादा आवश्यक रहेगा। शनिदेव प्रधान मकर राशि के जातकों के लिए एकादश भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां प्रथमतया यहां शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के अंदर नयापन देने वाली होगी। पॉजिटिव इंप्लीकेशंस आप जिस भी स्ट्रेटजी के साथ में लेकर चलना चाहते हैं वो आपको एक तरह से पॉजिटिव वाइब्रेशंस के साथ लेकर चल रही है। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि आप यहाँ अपनी क्षमताओं के साथ किसी भी कामकाज के अंदर जुड़ना चाहते हैं तो रुकना और थकना कोई भी आधार नहीं है। यहाँ निरंतर भागते चले जाना, स्वयं को उद्देश्यों के साथ में स्थापित करना, एक भी दिन ऐसा नहीं हो जहां व्यक्ति निरुद्देश्य हो। जब उद्देश्य अपने पावन आधार को लिए होते हैं, प्रत्येक क्षण अपने लिए कंस्ट्रक्टिव अप्रोच लेकर आए तो समझ लीजिए सूर्यदेव का प्रभाव बहुत गहराई से जीवन के भीतर स्थापित रहने वाला है। आप यहाँ एजुकेशन की लाइफ के अंदर कोई भी नयापन चाह रहे थे, जो नयापन लंबे समय से आपके जीवन के भीतर आ नहीं पाया, वहां पर भी आप पॉजिटिव रिफ्लेक्शंस के साथ में चलने वाले होंगे। यहाँ इस बात पर भी आप गौर करके चलिएगा कि जो आप मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़ाव रखते हैं, सूर्यदेव और मंगल जब साथ में होंगे, शनिदेव की स्थितियां भी स्वराशि स्थान के साथ में होगी। आप हायर एजुकेशन से संबंधित कोई भी डिसीजन की ओर जाना चाहते हैं, अपने क्लिनिकल सेटअप की ओर जाना चाहते हैं, ऐसे निर्णय के अंदर आपके लिए जोखिम भी है तो विजय भी है। आप वहाँ स्वयं को जितना गहराई से गतिमान रखते हैं उतना ही एक नई हाइट देते चले जाएंगे अपने करियर को, और साथ ही साथ में जोखिम जोखिम नहीं है, गणनाओं का आधार है जिसके साथ में आप चलते चले जा रहे हैं। वहीं शनिदेव प्रधान कुंभ राशि के जातकों के लिए सबसे बड़ी गूंज ये है कि यहाँ आजीविका का कोई भी नया माध्यम आप विकसित करके चलना चाहते हैं वहां पर गतिमान हो सकते हैं। इसी के साथ में जीवन के प्रबंधन के ऊपर बहुत ज्यादा आप गौर करते चले जाइएगा। आध्यात्मिक ओज यहाँ बहुत गहराई से प्रस्फुटित होता चला जा रहा है, उसमें कोई भी चिंतन और चिंता जैसे विषय का आधार जुड़े हुए नहीं है। एक निवेदन प्रमुख तौर पर आपसे है कि आप यहाँ पर कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज के साथ नएपन से कोई भी शुरुआत को जीवन के भीतर काबिज करना चाहते हैं तो रुकने की जरूरत नहीं। किसी रिलेशन के साथ में आप चल रहे थे और बारंबार वहां से डिमांड निकल कर आ रही है, समझिएगा कि उस रिलेशन का उद्देश्य क्या है। और जब एक बार वो स्पष्टता आ जाती है तो सारे ही भटकाव दरकिनार हो जाते हैं और व्यक्ति एकाग्रचित्त होकर अपने भीतर की भावनाओं को नया संप्रेषण देने वाला होता है। शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि मेटल संबंधी कामकाज हो या निवेश का कोई भी अन्य माध्यम, उसको अपनाकर आप गतिमान होना चाहते हैं तो रुकें बिल्कुल भी नहीं, निरंतर खुद को गतिमान करते चले जाएं। वहीं मीन राशि के जातकों के लिए यहाँ पर भाग्य नए सूर्योदय को लेकर आ रहा है। आपके लिए जो चिंताएं बनी हुई थी, बारंबार कामकाज के अंदर विघ्न बने हुए थे, उससे दूर हटकर जब आप अपने फ्लो को एस्टेब्लिश कर रहे हैं तो फिर रुकने और थकने की आवश्यकताएं नहीं है। ये एक बात है। आध्यात्मिक चिंतन से ओतप्रोत रहेगा ये महीना। मंगल जब यहाँ साथ में जुड़ जाएंगे, आप हायर एजुकेशन को लेकर 4 दिसंबर के बाद 15 दिसंबर तक कोई भी निर्णय लेना चाहते हैं, अपनी रफ्तार के साथ में काबिज रहिएगा। कई बार व्यक्ति अपनी स्पीड के साथ में होता है, लोग वहां पर आपको डिस्ट्रैक्ट करने का प्रयास करते हैं, कहते हैं रास्ता गलत है, किंतु आपका अनुभव आपके साथ में है, आपकी ऊर्जा आपके साथ में है, आपकी इंट्यूशंस आपके साथ में है, फिर क्यों हम रुकेंगे और किस वजह से हम रुकेंगे, ये स्पष्ट करके चलना ज़्यादा ज़रूरी है। अपनी रफ्तार के अंदर आप कंसिस्टेंसी रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन के अंदर यहाँ 20 नवंबर से 4 दिसंबर 2021 के मध्य कुछ नए अवसर निकल कर आ सकते हैं, जहां आपके लिए प्रिसाइज डायरेक्ट अप्रोच रहेगी, जिसको अपनाकर चलना बेहद आवश्यक और बेहद शानदार रहने वाला होगा। गृहस्थ जीवन के साथ छोटे-छोटे तनाव को पूर्णतया दूर रखकर चलना जीवन का प्रमुख उद्देश्य रहे। इस बात को आप स्मृतियों के साथ जरूर रखें। सूर्यदेव के संक्रांति क्रम के परिवर्तन के साथ में हमारा ये कार्यक्रम जुड़ा हुआ था। वृश्चिक राशि में सूर्यदेव प्रवेश कर रहे हैं। ऊर्जा का एक अलग आधार आपके भीतर प्रवाहमान रहने वाला होगा। मंगल के राशि स्थान के साथ में सूर्यदेव रहेंगे। व्यक्ति अपनी संभावनाओं को कर्म के साथ में जोड़े, व्यक्ति अपनी संभावनाओं को भावनाओं से दूर रखकर कर्म के एक अलग शिखरत्व के साथ में जोड़े, तब ही जाकर ये जीवन पावन उद्देश्यों को प्राप्त कर पाता है। अर्थोपार्जन से दूर हटकर जब कोई कार्य जिम्मेदारी बन जाता है तो वहां का एहसास, अनुभूति और जो भीतर का आनंद है वो अलग है। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ बारंबार आपके सम्मुख हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।